नमस्कार। वीडियो टू द पॉइंट होनी चाहिए, सही और वही जानकारी जिसके लिए सब्सक्राइबर चैनल को सब्सक्राइब करके रखता है। जैसा कि मेरे चैनल का कंटेंट है income tax return और रिफंड की जानकारी, और वो भी उन लोगों के लिए जो इसके बारे में बहुत ज़्यादा नहीं जानते हैं। आज की वीडियो हम बात करेंगे income tax return और रिफंड के बारे में जो भी जानकारी है वो आपको किस हद तक होना ज़रूरी है और क्यों। यहाँ पर मैं चार कैटेगरीज बताने वाला हूँ। अगर आप इन कैटेगरीज के अंदर फॉल करते हैं तो वीडियो को ज़रूर आगे भी देखिए, अगर आप इनसे बाहर हैं तो वीडियो को यहीं पे स्किप कर सकते हैं। Don't waste your time. आपका income tax return कौन फाइल करता है? अगर आप खुद से अपना ITR file करते हैं तो that is category one. इसके अलावा तीन कैटेगरीज मैं दूसरी तरफ बता रहा हूँ जिनमें आपका आईटीआर कोई एजेंट फाइल करता है या फिर कोई सीए टैक्स वर्कर फाइल करता है या फिर आपका कोई जानने वाला कलीग ऑफिस वाला जो थोड़ी बहुत जानकारी रखता है वो आपका ITR file कर रहा है। तो अगर आप इन तीन कैटेगरीज में हैं तो आपको टैक्स की थोड़ी बहुत जानकारी होना ज़रूरी है। लेकिन अगर आप अपना आईटीआर खुद से फाइल करते हैं तो आपको बहुत अच्छी जानकारी होना ज़रूरी है, जिसके लिए आप यूट्यूब से, वीडियोज़ से या फिर कुछ थीसिस पढ़ के या फिर बुक्स पढ़ के आप अपना नॉलेज को धीरे धीरे डे बाय डे बढ़ा सकते हैं और अपना काम कर सकते हैं। इसके लिए बहुत सारी वीडियोस मेरे चैनल में भी है, आप उनको भी रिफ़र कर सकते हैं। आज बात करूंगा बेसिकली उन तीन कैटेगरीज़ के लिए जिनको थोड़ा बहुत टैक्स की जानकारी होना ज़रूरी है। अब आप कहेंगे कि जब आपने आईटीआर खुद से फाइल ही नहीं करना है तो नॉलेज की ज़रूरत क्या है। चलिए समझाता हूँ। आपका आईटीआर आपके किसी जानने वाले ने भरा है जो आपके ऑफिस में या फिर आस पड़ोस में थोड़ा बहुत टैक्स की जानकारी रखता है, उसने फाइल कर दिया, लेकिन क्या उसने आपकी सारी डिटेल्स एकदम सही डाली हैं, उसने कब आईटीआर भरा है, कब आपका आईटीआर प्रोसेस होगा, किस स्टेज पर है, कब आपको कोई इंटीमेशन नोटिस या कुछ आ रहा है, इस सब को ट्रैक करने की जिम्मेदारी आपकी ही बनती है, क्योंकि उन्होंने सिर्फ आपका ITR file किया है। इसलिए आपको इसकी जानकारी ज़रूरी है कि किस तरह से आपका पोर्टल खुलता है, आपकी डिटेल्स में क्या लिखा हुआ है, कौन सी डिटेल कहाँ से डाउनलोड होती है। दूसरे, अगर आपका आईटीआर किसी टैक्स वर्कर या फिर सीए ने या फिर टैक्स कंसल्टेंट ने भरा हुआ है तो भी आपको ये जानना ज़रूरी है कि आपके टैक्स की स्टेटस क्या है, यानी कि आपने पिछले कई सालों से जो भी टैक्स आपका पे हो रहा है वो गवर्नमेंट को किस तरह से दिखाई देता है कि किस साल आपने ITR file किया है और उसमें कितना आपने टैक्स गवर्नमेंट को पे किया हुआ है, या फिर तमाम सारी डिटेल्स, आपका एआईएस, आपका एनुअल स्टेटमेंट कैसे चेक करना है, ये सब के लिए भी आपको एक अच्छी जानकारी की ज़रूरत है। और तीसरा सबसे ख़तरनाक, अगर आपने अपना आईटीआर किसी टैक्स वर्कर ऐसे एजेंट से भरवाया है जो आपसे सौ पचास हज़ार रुपये लेकर आपका पूरा का पूरा टैक्स रिफंड कर देता है, लेकिन आपसे एक भी डिटेल नहीं मांगता, उन लोगों को मैं यहाँ पर अंतर्यामी भगवान की कैटेगरी में रखता हूँ। और वो इसलिए क्योंकि जब वो आपका ITR file करते हैं तो आपसे कोई भी डिटेल नहीं मांगते। अक्सर मैंने ऐसे देखा हुआ है, लोग कहते हैं कि मुझसे मेरा फॉर्म 16 और आईडी पासवर्ड मांगा गया, इसके बाद मेरा ITR file हो गया। देखिए, मुझे नहीं पता कि उन लोगों को कैसे पता चलता है कि आपने कितना पीपीएफ में इन्वेस्टमेंट किया है, एनपीएस आपने कोई लोन लिया है, या फिर आपने मेडिकल में क्या एक्सपेंडिचर किया हुआ है, कोई इंश्योरेंस पॉलिसी आपने ली थी, आप कोई हॉस्टल सब्सिडी वगैरह ले रहे हैं। इस सारी चीज़ की डिटेल आपके फॉर्म 16 में अक्सर नहीं होती है, या फिर हो सकता है कि आपके एम्प्लॉयर की तरफ से थोड़ा बहुत ऊपर नीचे दिखाई गई हो। तो इसके लिए आपकी सारी डिटेल्स उनके पास होना ज़रूरी है आईटीआर से पहले, लेकिन वो आपसे कुछ भी नहीं पूछते और आपको पूरा रिफंड भी दिलवा देते हैं। इसका मतलब वो ज़रूर आपकी जो डिटेल्स हैं वो फर्जी डालते हैं, बिना बताए उनको सारी चीज़ें पता चलती हैं, इसलिए उन्हें अंतर्यामी कहा जाता है। और जब आपको कोई इंटीमेशन या कोई नोटिस या कोई गड़बड़ी का मैसेज आता है, आप उन्हें कॉल करते हैं और वो अंतर्ध्यान हो जाते हैं, इसलिए उन्हें भगवान की कैटेगरी में रखा गया है। उसके बाद आप परेशान होकर इधर उधर भटकते रहते हैं। कई सारे लोगों के मुझे मैसेज आते हैं कि सर अब वो मुझे मेरा फ़ोन नहीं उठा रहे हैं, तो इसका सॉल्यूशन लोग मांगते हैं कि अब मैं क्या करूं। अब उन्हें फिर किसी दूसरे प्रोफेशनल को हायर करना पड़ता है, उन्हें एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ता है, और कई बार तो केस इतना क्रिटिकल हो जाता है कि आ, कई लोग जो है ना मानसिक तनाव की स्थिति में भी पहुंच जाते हैं income tax के नोटिस की वजह से। तो कोई भी आदमी, भले ही आप अपना खुद से फाइल करें, भले दूसरे से फाइल करवाएं, आपको टैक्स की बेसिक नॉलेज बहुत ज़रूरी है। तो बेसिक नॉलेज का ही ये मेरा आज का चैप्टर है। अभी वीडियो थोड़ा सा लेंदी हो गया क्योंकि आज का इंट्रोडक्टरी वीडियो है, यानी कि मैं इस जो फाइनेंशियल ईयर है, यानी कि असेसमेंट ईयर 24-25 की जो वीडियोस हैं आईटीआर की, उनको मैं यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ। This is a lesson one. आगे कंटिन्यूस मेरी वीडियो आएंगी जिनमें मैं आपको धीरे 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 सारे प्रोसेस समझाता रहूँगा। कुछ मेरे व्यूअर्स कहते हैं कि सर आप वीडियोस इतने लंबे इंटरवल के बाद क्यों बनाते हैं, बीच में आपकी वीडियोस क्यों नहीं आई। साल भर टैक्स की वीडियो बना बना के लोगों को, सब्सक्राइबर को परेशान करना मेरा कोई मकसद नहीं है, क्योंकि आपको उतने ही नॉलेज की ज़रूरत है, लिमिटेड नॉलेज की ज़रूरत है, और वो भी टाइम बीइंग नॉलेज की ज़रूरत है। हर साल टैक्स का जो स्लैब है वो चेंज होता है, कुछ पॉलिसीज़ चेंज होती हैं, रूल्स चेंज होते हैं। उसके हिसाब से लगभग लगभग मार्च के महीने से जुलाई के महीने तक आपको थोड़ा बहुत अपडेट अगर आप लेते रहें तो आप अपना इजीली जुलाई तक, अपना 31 जुलाई की डेट तक आप अपना Itr file कर सकते हैं। इससे ज़्यादा साल भर आपको तमाम उटपटांग से मैसेज या फिर नोटिफिकेशन आते रहें, इससे तो अच्छा है कि हम वीडियो ही ना बनाएं। अगर किसी पर्टिकुलर की, किसी किसी मेरे व्यूअर्स की पर्टिकुलर कोई प्रॉब्लम है या फिर कोई उनको कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज की ज़रूरत है या फिर कुछ जानकारी की ज़रूरत है, प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिए। मेरा व्हाट्सअप नंबर, मेरा कॉलिंग नंबर सब कुछ मेरी वीडियोज़ में है। आ, मैं कोशिश करता हूँ कि 99% मैं हर किसी का कॉल में, व्हाट्सएप में या फिर वीडियो के कमेंट में रिप्लाई करूँ। यही रीज़न है कि मैं बहुत ज़्यादा कंटेंट में वीडियो नहीं बनाता हूँ। बहुत ज़्यादा सब्सक्राइबर होने से या फिर बहुत ज़्यादा क्वेरी आने से एक इशू बनता है कि मैं हर किसी की प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व नहीं कर पाऊँगा। लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि जितने भी लोगों के केस मेरे तक आएँ, मुझ तक आएँ, मैं उनकी किसी न किसी तरह से ज़रूर हेल्प कर सकूँ।
अब बात आती है कुछ बेसिक नॉलेज की कि असेसमेंट ईयर और फाइनेंशियल ईयर। यहाँ पर बताना चाहूँगा कि अगर आप सैलरीड एम्प्लॉय हैं, कहीं से आपको सैलरी मिल रही है, तो सपोज इस साल की जो टोटल आपकी सैलरी है वो छः लाख रुपए बन रही है। income tax डिपार्टमेंट क्या करता है कि अगर 2024 में आपकी सैलरी 6 लाख रुपए है तो वो एक असेसमेंट करता है कि 2025 में आपकी सैलरी हो सकता है 7 लाख हो जाए, यानी इंक्रीमेंट लगने के बाद। इस 6 लाख रुपए को वो असेसमेंट मान के चलता है कि 7 लाख होने वाली है। अगले साल वो 7 लाख के हिसाब से हर महीने आपसे थोड़ा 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 टैक्स काटना शुरू करता है। अब चूंकि ये जो अगले साल का असेसमेंट इस साल की ग्रॉस सैलरी के हिसाब से हो रहा है, इसीलिए इस फाइनेंशियल ईयर का नाम 2023-24 और असेसमेंट ईयर 24-25 कहा जाएगा। यहाँ पर लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं कि ये जो बात हो रही है ये 23-24 और 24-25 फाइनेंशियल ईयर और असेसमेंट ईयर क्या है। फिर से क्लियर करता हूँ कि फाइनेंशियल ईयर यानी कि वित्तीय वर्ष, जिस पूरे साल यानी कि 2023 अप्रैल से लेके और 2024 के मार्च तक की आपकी सैलरी का जो लेखा जोखा, जो ब्यौरा आपके फॉर्म 16 में अप्रैल मई के महीने में जो आएगा, जो मिलेगा, उसके लिए फाइनेंशियल ईयर 23-24 लेकिन असेसमेंट ईयर 24-25, क्योंकि उसी सैलरी के हिसाब से आपका जो नेक्स्ट ईयर का टैक्स है वो असेस किया जाएगा और हर महीने की सैलरी में से थोड़ा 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 अगले साल डिडक्ट करता होता रहेगा। इसके अलावा इस बार जो टैक्स जो रिजीम है वो दो तरह के हैं, एक ओल्ड और एक न्यू। अब इनके ऊपर मैं डिटेल वीडियो भी बनाऊंगा कि किस आदमी को किस टैक्स स्लैब से Itr file करने में ज़्यादा फ़ायदा होगा, ज़्यादा रिफंड मिलेगा। इसको हम आने वाली वीडियोस में समझेंगे। सिर्फ इतना बता दूं कि दो टैक्स स्लैब में से जो न्यू वाला टैक्स स्लैब है, आपका जो डिफ़ॉल्ट टैक्स स्लैब है वो न्यू वाला, यानी कि आपका जो एम्प्लॉयर है, आपका जो पे एंड अकाउंट ऑफिस है, इस साल जो भी वो आपका टैक्स डिडक्ट कर रहा है, जो हर महीने काट रहा है, वो नई वाली कैलकुलेशन के हिसाब से काट रहा है। लेकिन आपके पास एक लीवे है, यहाँ पर आपके लिए छूट दी गई है कि at the time of ITR filling, यानी कि जब आप मई जून के महीने में Itr file करेंगे तो आपको दोनों में से कौन सा चूज करना है ये आपके ऊपर छोड़ा गया है। आपको खुद से कैलकुलेट करना है कि कौन से वाले से आपको ज़्यादा बेनिफिट हो रहा है और आपने उसी के साथ जाना है। अब बात करता हूँ मेरे व्यूअर्स का सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला सवाल, वो ये है कि सर मेरा टैक्स ज़्यादा कट रहा है। हर महीने की सैलरी स्लिप में देखते हैं कि उनका सम अमाउंट ऑफ मनी हर महीने कटता जा रहा है और वो चिंता करते हैं कि सर मेरा टैक्स ज़्यादा कट रहा है। अब आप बताइए कि किस तरह से इसको एडजस्ट किया जाए। तो देखिए, बहुत गंभीर सवाल है। किसी भी टैक्स वर्कर के पास ऐसा कोई फार्मूला नहीं है कि वो फार्मूला लगाए और आपका रिफंड पूरा का पूरा जनरेट होके आ जाए। ये एक प्रोसेस होती है, लीगली चलना होता है। क्या चीज़ आपके लिए बेनिफिट वाला है, क्या चीज़ आपके लिए लागू है, किस चीज़ में आपको छूट मिल सकती है।
कानूनन जो सही है, ऐसा नहीं कि आपने आंख बंद करके जो जो एग्जाम्पशंस या डिडक्शंस आपके लिए लागू नहीं है आप वो भी भर रहे हैं, आपको एचआरए लागू नहीं है आप भर रहे हैं, ठीक है, मेडिकल एक्सपेंडिचर आपके लिए लागू नहीं है और आप वो भी दिखा रहे हैं, आप पीपीएफ कटवाते नहीं हैं, एटीसी वाला कॉलम भर रहे हैं। देखिए ये सब टैक्स की चोरी है, इसके बारे में मैं कोई कमेंट नहीं करूंगा, यही कहूंगा कि टैक्स की चोरी ना करें। लेकिन अगर आप लीगल तरीके से ITR file करना सीखना चाहते हैं, जानकारी लेना चाहते हैं, अभी भी अगर मेरे चैनल से जुड़े नहीं हैं तो ज़रूर जुड़े जाइए। जितनी वीडियो आएंगी आपको नोटिफिकेशन आते जाएंगे। दो महीने की अगर आप स्टडी करते हैं, हार्डली मेरी वीडियोस कभी या हफ्ते में या पंद्रह दिन में या फिर एक महीने में मेरी कोई वीडियो आती है, अगर आप उसको गंभीरता से देखेंगे, दो तीन बार देखेंगे, तो ऐसा कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि आप अपना आईटीआर खुद से फाइल ना कर पाएँ। अब मैं यहाँ पर हमेशा आपकी मदद करने के लिए रहूँगा। जो भी आपका सवाल होता है मुझे ज़रूर व्हाट्सअप कीजिए या फिर वीडियो में कमेंट कीजिए। कई सारे लोग मेरे नंबर के लिए मुझे मैसेज करते हैं कि सर, कमेंट करते हैं सर नंबर दीजिए, number already given in videos. तो आज की वीडियो बहुत लंबी हो रही है, यहीं पर समाप्त करूँगा। अगली वीडियो में आपको पर्टिकुलर टॉपिक पे कंटेंट बना के और किस तरह से हमने step by step ITR file करना है इसके बारे में बात करेंगे। आज आपसे यहीं पे विदा लूँगा। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।